मीजल्स और रुबेला जैसी गंभीर बिमारियों से बच्चों को बचाने के लिए सरकार ने अभियान छेड़ दिया है इन दोर में स्वास्त मंदरी तुलसी सिलावत ने खुद इस अभियान की शिरुवात करते हुए रुबेला और खसरा बिमारी के खिलाफ जागरुकता लाने के लिए प्रचार रत को हरी जंडी दे कर रवाना किया टीका करन अभियान के तहट 9 से 15 साल तक के बच्चों को टीके लगाए जाएंगे ये टीका बच्चों में खसरा, निमोनिया, दस्त और दिमागी संक्रमन जैसी गंभीर बिमारियों से बचाएगा इस दोरान स्वास्त मंत्री ने कहा कि इस अभियान से उनकी कोशिशे हैं कि प्रदेश और शहर स्वास्त रहे मेरा देश, मेरा सहर स्वास्त रहे और बच्चों से लेकर युवाओं तक इस बिमारी से उकरें जिस परकार से हमारी भावी को बढ़ाई देता हूँ, देश के अंदर, मत्यप्रदेश के अंदर हमारे इंदौर का नाम हुए साब सपाई, और अब कुछ दिन बाद आप पढ़ोगे, स्वास के अंदर भी मेरा मत्यप्रदेश अववल रहे गारतलवह की खस्टरा रोग के निर्मूलन तथा रुबैला को नियंत्रिक करने के लिए ठीका लगाया जाना जरूरी है खस्टरा जान लेवा रोग है और यह वाइरस की तरफ फैलता है बच्चों में खस्टरे के कारण विकलांगता और असमय मृत्यू हो सकती है यह संक्रामक रोग प्रभावित व्यक्ति के खासने या छीकने से फैलता है ऐसा ही रोग रुबैला भी है ब्यूरो रिपोर्ट, MP News इन दौर